मश्कार स्वागत आपका हर्याना ड्राइविं स्कूल के यूटूब चैनल पर और मैं हूँ स्कूल संचालक राजगुमार दोस्तो आज की वीडियो हम कहां बना रहे हैं पहले ता आपको यह बताना चाहूंगा मैं आप लोग देख सकते हैं नीचे नेशनल हाइवे तयार हो दोस्तो आप लोग देखते रहें ट्रैफिक के नियमों के अनुसार गाड़ी कैसे चलाएंगे हमारे सामने अभी अभी ट्रैफिक के नियमों के अनुसार ट्रांस्पोर्ट डिपार्टमेंट ने साइड में एक यह संकेत बनाया हुआ है आपको दिख रहा है ना यह वाला स टेकिंग नहीं करनी ठीक है यह वाला जो संकेत सीधा जाने का है और यह वाला है कि हमने मोड पे ओल्टेक नहीं करना इसका मतलब आगे सडक में मोड है एक तो दोस्तों फ्लाई ओर है ना जिस पर हम चल रहे हैं और एक आप आगे देख सकते हैं यह देखिए घुमाओदार म ठीक है क्यों नहीं करनी ओल्टेक करोगे मोड पे तो आपने अपने गाड़ी की स्पीड बढ़ानी पड़ेगी दोस्तों स्पीड बढ़ाएंगे और ओल्टेक करेंगे तो गलत हो जाएगा गाड़ी के पलटने का डर हो जाएगा गाड़ी पलट सकती है गाड़ी का एक्स और टेक नहीं करना है एक यह निशान देख लीजिए इसका मतलब यह बनता है कि आगे इस तरह फेरोड ठीक है यह वाला निशान है ऐसे आगे है दिख रहे हैं आप लोग देखते रहे हैं आगे इस तरह के दो तिन चिन बने हुए है वहां तक यह गुमाओदार सडक है दोस इस तरह हैं आपने कभी भी ऐसे रोड पे कभी भी और टेक नहीं करना और टेक नहीं करेंगे तो आप और हम और दूसरे सारे सुरक्सित रहेंगे रोड पे लिखा भी होता है क्या लिखा होता है सुरक्सित रहिए बचाओ में ही बचाओ है ठीक है अभी आप देख सकते है इस तरह भी देख लेंगे एना ये वाला भी आगे गुमावदार रहे से ठीक है ना यहां ओल टेक नहीं करना है पता नहीं इस तरह से विकला जाए जैसे अभी ये गाड़ी आई है ना और आप और टेक कर रहोंगे सामने वो काड़ गड़ी है वो भी चल रही है मान कभी भी किसी भी मोड पे चाहे वो गुमावदार मोड है चाहे वो अचानक मोड आ रहा है आपने कभी भी किसी भी कीमत पर ओटेक नहीं करना है ठीक है? समझ गए? ठैंक्यू, धन्यवाद अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि ड्राइविंग मतला हरियाडा मोडल ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूर